ये है इंदू ब्रॉडकास्टिंग प्राइवेट लिमिटेड और आप देख रहे हैं Indian News, हर पल हर क्षण हर सच।
केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah शनिवार को जनजाति सम्मेलन में शिरकत करने Saraipali पहुंचे, जहां उन्होंने भूपेश सरकार पर जमकर निशाना साधा। Saraipali पहुंचे केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने जनजातियों को संबोधित करते हुए कहा कि आंशिक त्रुटियों से आदिवासी समाज के कई समुदाय लाभ से वंचित हो गए थे। पीएम Narendra modi की पहल पर लोकसभा और राज्यसभा में बिल पारित कर संशोधन किया गया। आदिवासी समाज के नेता जयदेव भोई ने बारह जनजातीय समुदाय को आदिवासी वर्ग में शामिल करने के लिए गृहमंत्री का आभार जताया। इस मौके पर केंद्रीय गृहमंत्री शाह ने भूपेश सरकार पर शराब, कोयला और चावल घोटाला करने के गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने जनजातियों समुदाय के लोगों से लोकसभा चुनाव में भाजपा को जिताने की अपील की।
आदिवासी भाइयों की जमीन पर है। कई सारे कांग्रेसी नेता आदिवासियों की जमीन हड़प कर गए। सालों तक अपने स्वार्थ के कारण वामपंथी उग्रवाद को चलने दिया। Narendra modi सरकार ने वामपंथी उग्रवाद को समाप्ति की ओर ले जाने का काम किया। और ये Bhupesh Baghel सरकार है, ये भ्रष्टाचारी सरकार। मेरे साथ बोलिए, Bhupesh Baghel सरकार कैसी है? जोर से बोलिए, कैसी है? शराब कांड में दो हजार करोड़ का घोटाला किया, कोयला परिवहन में पांच सौ करोड़ का घोटाला किया, गरीबों के आदिवासियों के अनाज में पांच हजार करोड़ का घोटाला किया, घोटाला में तेरह सौ करोड़ का घोटाला किया, पब्लिक सर्विस कमीशन में घोटाला किया, कोरोना केस में घोटाला किया, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड सात सौ करोड़ का खा गए और पच्चीस हजार से अधिक बच्चे इलाज के अभाव में मर गए और सड़सठ प्रतिशत आदिवासी माताएं आज एनीमिक हो गई। रमन सरकार में ये नहीं होता था। मुझे बताओ, ऐसी भूपेश सरकार को वोट देना चाहिए क्या? जोर से बोलो, देना चाहिए क्या? पूर्ण बहुमत की भाजपा सरकार बनाओगे क्या? चौबीस में फिर से मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाओगे क्या?
न्यू वीडियोस की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें Indian News को और बेल आइकन को दबाएं।